बी फार्मा में एडमिशन लेना है 2023 में, आपको एक तरफ से सुनने को मिल रहा है एडमिशन लेना चाहिए, एक तरफ से सुनने को मिल रहा है एडमिशन नहीं लेना चाहिए। मैं आपको बता दूं, देखो लाइफ में अगर आपको सक्सेस हासिल करनी है तो आपको एक फॉर्मूला आज ही याद कर लेना है मेरा, और ये हमेशा याद रखना है। सुनो सबकी, करो अपने मन की। जो आपका मन बोलता है वो आपको हमेशा करना है, सुननी सबकी है। ऐसा नहीं कि किसी को मुंह पे ही जवाब देना, अरे मुझे नहीं करनी, अरे ये फार्मेसी वाले तो ऐसे ही घूम रहे हैं, ऐसा वैसा, है ना। और इधर से अगर किसी ने बोल दिया कि ये बी फार्मा करना है, ऐसा हो जाता है, वैसा हो जाता है, तो आपको उसमें बिल्कुल मोहित भी नहीं हो जाना कि हाँ यार ऐसा हो जाएगा, चलो ठीक है मैं बी टेक करने वाला था लेकिन अब मैं बी फार्मेसी करूंगा। नहीं, आपको सुननी सबकी है, करनी अपने मन की है, और मन की तब करनी है जब आपको सारी जानकारी हो, ठीक है। किसी के कहने में ये भी नहीं मानना कि बी फार्मा करके आप करोड़ों की कमाई करने लगोगे, किसी के कहने से ये भी नहीं मानना बी फार्मा करके करियर बर्बाद हो जाएगा। दोनों ही चीजें गलत है। पहले आपको जानकारी निकालनी है सब चीजों की। 2023 में बी फार्मेसी करना सही है या नहीं है, मैं 100% बोलती हूँ कि सही है, लेकिन मैं ये भी बोलती हूँ 100% गलत है। अगर आपका मन नहीं चाह रहा है, अगर आप सिर्फ ये सोच के फार्मेसी में आ रहे हो कि सिर्फ डिग्री मिल जाए और फिर पैसों का पेड़ लग जाएगा, पता नहीं कहाँ से लग जाएगा, कौन लगा देगा ये मुझे भी नहीं पता, लेकिन हाँ बस किसी ने बता दिया बी फार्मेसी करके पैसा ही पैसा आएगा, वो कैसे आएगा वो मुझे नहीं पता, है ना। अगर आप ये सोच के इस इंटेंशन से आप फार्मेसी के अंदर आ रहे हो तो मैं बोलती हूँ हंड्रेड परसेंट गलत है, राइट। सही कैसे है हंड्रेड परसेंट? हंड्रेड परसेंट उस स्टूडेंट के लिए सही है। एक स्टूडेंट था हमारा जहाँ पे कॉलेज में हम पढ़ाते थे, वो बंदा क्या बोलता है, मैं नाम तो ऐसे रिवील नहीं कर सकती हूँ, लेकिन हाँ उनका उसका कहना क्या था कि मैम मैंने एडमिशन फार्मेसी में ऐसे इस वजह से लिया है। आज उस, उस स्टूडेंट की बात मैं आप लोगों के सामने कर रही हूँ, मतलब कितनी सारी बातें उसकी ऐसी होंगी जो कि हाँ बहुत ही वैल्यूएबल हो। उसका कहना क्या था कि मैम मैंने बी फार्म में एडमिशन ही इसलिए लिया है कि मुझे ड्रग इंस्पेक्टर बनना है। मैंने कहा तुम्हें ड्रग इंस्पेक्टर के बारे में पता है कि, तो उसने कहा यस मैम मुझे पता है, और मैंने ये देखा कि ड्रग इंस्पेक्टर की जो मतलब कमाना होता है, मतलब कमाई जो होती है उसकी कोई लिमिट नहीं होती। हम कोई एक लिमिट से उसे उसका आंकड़ा नहीं लगा सकते कि इतने लिमिट तक वो ड्रग इंस्पेक्टर कमा सकता है। तो I am just shocked कि ये बंदा क्या देख के एडमिशन लेने आया है बी फार्मेसी में। सो, जिस बंदे का टारगेट ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से ही सेट है कि उसे ड्रग इंस्पेक्टर बनना है, ड्रग इंस्पेक्टर बनना है, लेकिन उसके लिए पहली सीढ़ी होगी बी फार्मेसी। बी फार्मेसी में उसकी स्ट्रेटेजीज किस तरीके से स्ट्रेटेजीज उसे फॉलो करनी है, फिर उसके बाद मेनली जो एक्सपीरियंस मांगा जाता है ड्रग इंस्पेक्टर की जॉब में, वो एक्सपीरियंस वो एक से दो साल का लेगा, उसके बाद वो सीधा जाएगा ड्रग इंस्पेक्टर की पोस्ट पे, because उसने सोच के रखा है पहले से। तो आप लोगों को पहले से सोच के रखना है कि आपने अपनी लाइफ में करना क्या है, ठीक है। दो क्राइटेरिया होते हैं। तो अभी भी अगर आपके पेरेंट्स बोल रहे बोल रहे हैं फार्मेसी कर लो, तो आप फार्मेसी फील्ड में अगर आपने अभी नहीं सोचा तो अभी सोच लो। ये वीडियो अगर आप तक पहुंच गया है तो एक तरीके से वरदान है वीडियो आपके लिए, आपके करियर के लिए, क्योंकि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से जब आप कॉलेज लाइफ में जाते हो तो वो कॉलेज लाइफ आपकी पूरी ज़िंदगी डिसाइड कर लेता है, क्योंकि उस कॉलेज लाइफ में चार साल आप जो इन्वेस्ट कर रहे हो ग्रेजुएशन में, उसी के बेसिस पे आपको जॉब मिलेगी। अगर आप फार्मास्यूटिकल मतलब फार्मेसी कर रहे हो तो आपको फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री मिलेगी, आपको कोई टेक की इंडस्ट्री थोड़ी मिल जाएगी, है ना। तो ये चीजें आपको सोचनी है कि भाई ये चार साल मेरा पूरा फ्यूचर डिसाइड करेंगे, मेरा इंटरेस्ट किस में है वो आपको देखना है। अगर इंटरेस्ट नहीं है, अगर इंटरेस्ट देखिए, अगर आपका इंटरेस्ट किसी दूसरे फील्ड में, फार्मेसी फील्ड में नहीं है, लेकिन आपके पेरेंट्स आपको फोर्स कर रहे हैं कि आपको फार्मेसी फील्ड में जाना है, तो आप उन्हें समझाइए। मैं नहीं बोलूंगी कि आप फार्मा फील्ड में आइए, नहीं, जहां आपका इंटरेस्ट है वहां स्कोप हंड्रेड एंड टेन परसेंट है। जहां आपका इंटरेस्ट नहीं है, अगर आप एमबीबीएस भी करोगे तब भी स्कोप नहीं है, ठीक है। तो इंटरेस्ट जहां आपका है, जहां आपको अच्छा लगता है, जो काम करना अच्छा लगता है, तो अगर आप बी फार्मेसी की साइड ना जाके किसी और दूसरे साइड जाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप जाइए। लेकिन अगर आपका कोई टारगेट, आपका गोल ही सेट नहीं है, आपको पता ही नहीं है लाइफ में क्या करना है, और आपके पेरेंट्स बोल रहे हैं कि आप फार्मेसी कर लो, तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट आप फार्मेसी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको इतने सारे अब मेरे सेशंस आने वाले हैं, जल्दी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी। सैटरडे संडे लाइव के सेशन रहेंगे। अब मेरे टीचर्स को थोड़ा सा रिलीफ दे देंगे, भाई पूरा हफ्ता आप लोगों को वो लाइव पढ़ाते हैं, तो उन्हें सैटरडे संडे छुट्टी दे देंगे। सैटरडे में मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर करूंगी, आप लोगों के जो जो क्वेश्चंस होंगे, जो जो आपके सवाल होंगे, वो सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी सैटरडे में। और संडे में एक बेहतरीन topic, career about pharmacy, future of pharmacy, pharmacy को करने के बाद कितने फ़ायदे होंगे, कितने नुकसान होंगे, किन स्टूडेंट के लिए फ़ायदेमंद है, किन स्टूडेंट के लिए नुकसानदायक है, सब चीज़ें आप लाइव मैं बताऊंगी और आप मुझसे क्वेश्चन लाइव कर सकेंगे, ठीक है। तो ऐसे सेशन बहुत जल्दी अब स्टार्ट होने वाले हैं, सैटरडे संडे, ये वाला संडे तो चला गया आ, है ना, और इस वाले सैटरडे संडे से हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको इन्फॉर्मेशन कम्युनिटी के थ्रू मिल जाएगा और आपको इसी तरीके के सेशंस मिलने वाले हैं, ठीक है, BSP pharmacy यूट्यूब चैनल पे, ठीक है जी। चलिए अब बात कर लेते हैं कि मैम जो CUET है, क्या हमारा एडमिशन लेना CUET के थ्रू बी फार्मेसी में बेस्ट रहेगा? तो मैं आपको बोलती हूँ हंड्रेड एंड टेन परसेंट बेस्ट रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। क्यों अच्छा रहेगा? मैं आपको CUET common university entrance test इसके बारे में क्यों बोलती हूँ कि आप इसके थ्रू एडमिशन लो, इसके थ्रू बी फार्मेसी में एडमिशन लो। आप अगर सोचते हो कि मैं साठ परसेंट वाला बच्चा हूँ, मैं तो बारहवीं में ही कैसे कैसे करके पास हुआ हूँ या फिर कैसे कैसे करके हो जाऊँ, तो मैं इसके लिए कैसे तैयारी कर सकता हूँ, मैं आपको बोलती हूँ आप तैयारी कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट आपको अच्छी यूनिवर्सिटी मिलेगी। आधा कंपटीशन आप वहीं खत्म कर देते हो जब आप सोच लेते हो मुझसे नहीं होगा। प्लीज ऐसा मत करो, आपसे होगा। जो आपका दिमाग सोच सकता है वो कर भी सकता है। अगर आप इस वीडियो पे आ गए हो तो आप हंड्रेड परसेंट एडमिशन ले सकते हो। कैसे, मैं आपको बताती हूँ ये क्यों इंपॉर्टेंट है। देखिए, जैसे ही आप यूनिवर्सिटीज पे क्लिक करते हो, CUET की ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी मैं हूँ, यूनिवर्सिटीज पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हम यूनिवर्सिटीज पे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सारी पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज आ जाएंगी जो कि पार्टिसिपेट कर रही है CUET के अंडर, ठीक है, CUET में पार्टिसिपेट कर रही हैं। ये अभी ओपन नहीं हो पा रहा है, इसका भी नौटंकी है, ठीक है, चलो ये रही पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज आ गई। अब मेरी बात अब ध्यान से सुनो, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, ये आप देख पा रहे हो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज, ये सब सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है।
सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेने के लिए क्या होता था पिछली साल तक, 2022 से पहले तक क्या होता था आप लोग जानते हैं? पर्टिकुलर अगर मैं डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय की बात करूं, ये सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं। अगर मैं किसी भी एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बात करूं, पर्टिकुलर अपना अलग से वो ENTRANCE EXAM करवाती थी, ठीक है, और स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हो गई वो अपना अलग ENTRANCE EXAM करवाती थी। लेकिन CUET के थ्रू बच्चों आप लोग अवेयर क्यों नहीं हो रहे हो, आप लोगों को समझ में ही नहीं आ रहा, किसी को नहीं पता CUET क्या है, जो ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट है, आप लोगों को अवेयर होना बहुत ज़रूरी है। पेरेंट्स हमेशा नहीं हाथ पकड़ के चलेंगे आपके, पेरेंट्स आपके मजदूरी कर रहे हैं, आपके किसानी खेती किसानी कर रहे हैं, वो सिर्फ काम करके आपको पैसा दे सकते हैं, लेकिन ये चीज सारी चीज़ें देखने की जिम्मेदारी तो आपकी है ना। हर टाइम हर इलेवन ट्वेल्थ के बच्चे पे मैं मानती हूँ कि नाइन्थ टेंथ वाले स्टूडेंट पे भी आज के टाइम में एंड्रॉइड मोबाइल है, तो आप लोग ये चीजें देखो ना, आपको फ्यूचर की कुछ नहीं पड़ी। मतलब ये रील्स वगैरह, शॉर्ट्स वगैरह, ये, ये पबजी एक आया था, अब फ्री फायर जैसे गेम आ रहे हैं, तो ये स्टूडेंट का यहाँ पे कंपटीशन ही खत्म कर दिया बच्चों का, मतलब बिल्कुल ही डेडिकेशन ही खत्म हो गया स्टडी को लेके, तो बिल्कुल खत्म हो गया, लाइफ बर्बाद हो जानी है बच्चे। आठ हजार से ज्यादा की नौकरी नहीं मिलेगी अगर आप अभी से अवेयर नहीं होगे। आठ हजार में क्या होता है, एक बार शॉपिंग करने चले जाओ, एक अच्छी दुकान पर खड़े हो जाओ, आठ हजार के दो ही जोड़ी कपड़े आएंगे, वो भी दो जोड़ी भी आ जाएंगे बस, वो भी अगर ब्रांडेड लेने लगे तो वो दो जोड़ी भी नहीं आएंगे, एक ही जोड़ी कपड़े आएंगे। तो आप सोच के देखो आठ हजार में आप कर क्या पाओगे। मैं खुद देखती हूँ, हमारे कजन्स हैं, रिलेटिव्स हैं, सब आठ हजार दस हजार की नौकरी पे हैं, जिन्होंने अपनी लाइफ में कुछ करना ही नहीं चाहा, बदमाश बनना चाह रहे थे जो, है ना। ऐसे भी स्टूडेंट होते हैं जिन्हें बदमाशी का शौक लग जाता है ग्यारहवीं बारहवीं में। आप लोग अवेयर हो जाओ अपनी स्टडी को लेके। सारे काम अच्छे लगते हैं जब आपकी एज अ स्टूडेंट, जब आप पढ़ाई में आगे होते हो तो आपकी सारी शरारतें बर्दाश्त कर ली जाती हैं, ठीक है जी। चलिए तो मैं आपको बता दूं ये टेस्ट आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। ये टेस्ट आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है, मात्र एक टेस्ट के माध्यम से आपको पेपर एक देना है, इस पेपर के माध्यम से आप इंडिया की सारी यूनिवर्सिटीज को टारगेट कर सकते हो। शॉकिंग है, थोड़ा सा शॉकिंग है, क्योंकि भाई ये एग्जाम है और एक एग्जाम के थ्रू आप इसका जो स्कोर कार्ड आएगा इसके थ्रू आप इतनी सारी यूनिवर्सिटीज को टारगेट कर सकते हो। दस, पंद्रह, बीस, कोई लिमिट नहीं है। जितनी भी बेस्ट यूनिवर्सिटीज हैं, जो भी बी फार्मा करवा रही है सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी, सारी फिल कर देना, कहीं ना कहीं एडमिशन हो ही जाएगा, अच्छा हो जाएगा एडमिशन। बेफिक्र रहो, CUET के थ्रू एडमिशन लेना बहुत आसान है, लेकिन जरूरी आपका अवेयर होना। आप लोग BSP PHARMACY ऑफिशियल ऐप पे अगर अभी तक आपने विजिट नहीं किया, देखो ऑफिशियल ऐप पे जाओ आप लोग, बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल है आप लोगों के लिए। जैसे आप BSP PHARMACY ऑफिशियल ऐप पे जाते हो तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखेगा, ठीक है। जो भी न्यू कोर्स आ रहा है या जो भी न्यू इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ऐसे स्क्रॉल करके आप देख सकते हो, राइट स्टूडेंट। इसके अलावा देखिए यहाँ पे बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। अगर आपको घर पे नोट्स मंगवाने यहाँ से मंगवाओ। CUET का कोर्स मात्र निन्यानवे रुपए, मात्र और मात्र निन्यानवे रुपए। सोच रहे हो आप, निन्यानवे रुपए, हंड्रेड रुपीज से भी कम।
मतलब बहुत ही कम प्राइस है आज के टाइम में। जब बच्चे स्कूल जाते हैं तो मम्मी से पचास रुपये सौ रुपये लेके जाते हैं। अगर दो तीन भाई बहन है तो सौ रुपये से कम तो लेगा ही नहीं बच्चा स्कूल जाने से पहले। तो ये एक तरीके से सौ रुपये बहुत कम प्राइस होता है। मात्र निन्यानवे में टू थाउजेंड प्लस एमसीक्यूज के साथ प्रिपरेशन, इंडिया के बेस्ट टीचर्स ने वो एमसीक्यूज आप लोगों के लिए प्रिपेयर किए हैं। साथ ही साथ जो आप लोगों के लिए प्रैक्टिस वीडियो लेक्चर्स हैं वो भी मैं कोशिश कर रही हूँ बनवाने की, प्रिपेयर करवाने की। लेकिन आ, क्या हो जा रहा है ना कि जो बेस्ट टीचर्स हैं आ, इंडिया के जो बेस्ट टीचर्स हैं उनसे मैं कोशिश कर रही हूँ कि आप लोगों के लिए कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करवाई जाए। सो, जो कोशिश है वो जारी है। I hope जल्दी आपको वो मटेरियल भी देखने को मिलेगा कि वीडियोस के थ्रू कंसेप्ट आपके क्लियर करवाएंगे टीचर्स। तब तक आप उनके दिए हुए एमसीक्यू से प्रैक्टिस स्टार्ट कर दो, ठीक है। प्रैक्टिस भी बहुत बेहतरीन तरीके से आपको टेस्ट सीरीज के अंदर देखने को मिलेगी, सीयूईटी के कोर्स के अंदर देखने को मिलेगी, तो जाके ज्वाइन करो। साथ ही साथ ये तो थ्री लाइन आ रही है ना ऑफिशियल ऐप पे, आपने जैसे स्क्रॉल करके नीचे जाओगे तो आपको अगर इंस्टाग्राम पे BSPPHARMACY को फॉलो करना है यहाँ से करो, क्योंकि इंस्टाग्राम पे टीचर लाइव आते हैं और आपको लाइव ज्वाइन करते हैं। यहाँ पे यूट्यूब पे आप लाइव में सिर्फ चैट कर सकते हो, लेकिन इंस्टाग्राम पे टीचर आपको ज्वाइन करते हैं अपनी लाइव में, आप डायरेक्टली उनसे वीडियो कॉल पे बात कर सकते हो। That amazing, ठीक है। व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन करना है यहाँ पे क्लिक करो, खुद ज्वाइन हो जाओगे। कॉल करना है यहाँ से करो, टेलीग्राम पे ज्वाइन करना है यहाँ से करो, फेसबुक पेज को फॉलो करना है यहाँ से करो। दोनों यूट्यूब चैनल के लिंक्स हैं, हमारी वेबसाइट को जाके विजिट करो। साथ ही साथ यहाँ पे आपको ईमेल अगर करना है तो यहाँ से कर सकते हो, ट्विटर पे फॉलो करना है यहाँ से कर सकते हो। मतलब BSPPHARMACY को हर जगह फॉलो करो, हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप लोगों के लिए कंटेंट अवेलेबल करवाया जाता है डेली डेली बेसिस पे। That's amazing for you, ठीक है। जाओ ज्वाइन करो। Okay dear student, I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। इफ अगर अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे then next informative video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।